यूपीटीयू का रजिस्ट्रेशन चल रहा है, इसकी चॉइस फिलिंग भी शुरू होगी। तो हम लोग बच्चों के लिए एक न्यू सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसमें कि हम क्या करेंगे, हर एक कॉलेज का एक कट ऑफ बताएंगे आपको, ठीक है। उस कट ऑफ में हम लोग सारा कुछ डिस्कस करेंगे अबाउट एवरी ब्रांच, जितनी भी ब्रांच है उस कॉलेज के अंदर, एंड साथ ही साथ जाकर के उसके जो भी कैटेगरी है, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, SC ST, general category, all India वाले बच्चे, एफडब्ल्यू सीट्स, आर्म फोर्स डिफेंस से हो, ये सारा कुछ जितनी भी चीजें वो सारा कुछ डिस्कस करेंगे। एवरीथिंग, फीमेल हो मेल हो, सब कुछ डिस्कस होगा। उसी सीरीज में पहला कॉलेज आ जाता है हमारा जेएसएस नोएडा, ठीक है। जेएसएस नोएडा के बारे में जितनी भी चीजें मैंने बताई वो सब कुछ डिस्कस होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखना जिससे कि ये सारा कुछ आपको समझ आए, ठीक है। एक एक पॉइंट ध्यान से सुनना, वरना बच्चों को पता नहीं होता कि इतनी रैंक तक भी एडमिशन मिलता है, फिर बच्चे गलती करते हैं, वही चॉइस फिलिंग सब बढ़िया से नहीं करते हैं, ये सब दिक्कत आती है। इसलिए ध्यान से सारी बातें सुनना, सारी अपनी कैटेगरी सुनना, जिससे कि सबको समझ आ जाए। मैं वीडियो स्टार्ट करने वाला हूं, बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको कहूंगा कि जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि इसी तरीके की वीडियोस आपके लिए आएंगी। आप लाइक करोगे तो ये वीडियो ज्यादा बच्चों तक पहुंचेगी और जाकर के ज्यादा बच्चों की हेल्प हो पाएगी, क्योंकि यूट्यूब ज्यादा बच्चों तक पहुंचाता है जब आप लाइक करोगे। तो जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसी तरीके की पूरी सीरीज की वीडियोस आते रहेंगी, तो जल्दी सब्सक्राइब कर देना। अब हम बढ़ते हैं आगे। तो देखो बच्चों, जो सीरीज अभी आपको बताई है, ठीक है, उसमें जेएसएस कॉलेज का हम सारा बात कर रहे हैं, ठीक है। जेएसएस कॉलेज जो कि टॉप मोस्ट कॉलेज है प्राइवेट की बात करें तो, बाकी आईआईटी लखनऊ सब नहीं मिलता है तो फिर तो यही कंसिडर करना चाहिए आपको। तो इसमें सारी कैटेगरी वाइज डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहाँ राउंड फोर है क्योंकि प्राइवेट में बस राउंड फोर ही तक होता है, बाकी ये इंस्टीट्यूट का नेम है। यहाँ पे आपको सारी ब्रांचेस दिखने को मिलेंगी। इसके बाद यहाँ कोटा है, ऑल इंडिया और होम स्टेट। मान लो आपने क्लास ट्वेल्थ पास किया है यूपी से ही, तो होम स्टेट कोटा लगेगा, या बाकी आपने कहीं और से भी क्लास ट्वेल्थ पास किया लेकिन आपने डोमिसाइल सर्टिफिकेट यूपी का बनवा लिया है, ठीक है, तो भी आपका होम स्टेट लग जाएगा। बाकी आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी नहीं है, क्लास ट्वेल्थ कहीं और से, तो फिर ऑल इंडिया कोटा में आपका आने वाला है। बाकी यहाँ ये कैटेगरीज है, मैं आपको सारा बताते रहूंगा। यहाँ मेल फीमेल, ठीक है, अगर आपका मेल हो तो फिर बोथ मेल एंड फीमेल वाला देखोगे, अगर आप फीमेल से हो तो ओनली फीमेल सीट्स पे देखोगे। यहाँ पे क्लोजिंग रैंक हमें देखना है, तो इस तरीके से देखना है, तो अब ध्यान से सारी चीजें सुनते जाओ। सबसे पहला आता है हमारा JSS civil engineering shift one की बात करें तो ऑल इंडिया वाले बच्चों को, ठीक है, जेएसएस के अंदर ऑल इंडिया वाले बच्चों को जो है फाइव लाख नाइन्टी सिक्स थाउजेंड पे भी एडमिशन मिल जाता है, यानी कि अदर स्टेट से भी बच्चा है तो छः लाख रैंक तक एडमिशन मिल जाएगा, जो भी जेएसएस टॉप मोस्ट कॉलेज में। बाकी सिविल विविल उतनी अच्छी होती नहीं है, प्लेसमेंट उतनी बढ़िया जाती नहीं है, तो सजेशन नहीं रहता है। नेक्स्ट ब्रांच की बात करें तो सीएसई, ठीक है, सीएसई होम स्टेट वाले बच्चों को, और ये क्या है ओबीसी, ठीक है, ये क्या है ओबीसी एएफ का मतलब आर्म फोर्स, ठीक है, आर्मी वार्मी से हैं तो ये एएफ का मतलब जब आएगा ना तो आर्मी वालों को देखना है, ठीक है, आपका डिफेंस का कोटा सब लग रहा है तब कोर मिल जाता है जेएसएस नोएडा के अंदर, ठीक है। इसके बाद आता है बीटेक होम स्टेट, मतलब ओबीसी वाले बच्चों की बात करते हैं, सीएससी ओबीसी वाले बच्चे जो है यूपी से, उनको 95,000 तक मिलता है, ठीक है। होम स्टेट जो है ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे, होम स्टेट में ही ईडब्ल्यूएस कैटेगरी जिनके पास है उन्हें 91,000 तक CSE branch. And CSE branch की बात करें तो ओपन कैटेगरी यानी कि जनरल कैटेगरी से जो गर्ल्स हैं, ठीक है, जनरल कैटेगरी से जो गर्ल्स हैं उन बच्चों को 91 92,000 तक यहाँ पे सीएससी मिल जाएगा। इसके बाद बात करें तो सीएसई हमारा होम स्टेट के एससी वाले बच्चे जिनके पास एससी कैटेगरी है उनको टू लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड तक मिल जाएगा। अब हम दूसरी ब्रांच की बात करते हैं, electrical and electronics engineering all India वाले बच्चे यानी कि अदर स्टेट वाले जो बच्चे हैं उनको थ्री लाख रैंक तक यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स मिल जाएगा। And electrical and electronics home state वाले गर्ल्स हो अगर आप लोग तो six lakh thirty one thousand तक मिल जाएगा। ठीक है, भले ही इस साल कुछ कॉम्पिटिशन भी बढ़ा है क्योंकि इस बार ज्यादा बच्चे थे, बट हाँ देखो इसमें आपको कट ऑफ में डिफरेंस देखने को इस साल मिलेगा। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बात करें तो ऑल इंडिया वाले बच्चों को four lakh thirty seven thousand तक, ठीक है, अदर स्टेट के जो बच्चे हैं। तो देखो बच्चों अभी तो हमने कुछ डेटा का डिस्कशन किया, अभी और भी डेटा का डिस्कशन होगा, बट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे क्या है कि अभी रजिस्ट्रेशन होने के बाद चॉइस फिलिंग होनी है और चॉइस फिलिंग आपको काफी बढ़िया से करनी होगी। अगर इस चॉइस फिलिंग में एक गलती हो गई ना तो यहाँ पे 700 से ज्यादा कॉलेजेस है, एक गलत कॉलेज मिल जाता है तो पूरे चार साल बर्बाद हो जाएंगे और जो आपके पेरेंट्स की जो मेहनत की कमाई होगी वो एक गलत कॉलेज में जाकर के आपका चला जाएगा। ठीक है, दो साल पूरी आपने मेहनत की है, इस जेई की तैयारी की है, आपकी जो भी रैंक आई है, चाहे आठ लाख, दस लाख, बारह लाख, जितनी भी रैंक आई है, चाहे अच्छी रैंक आई है एक लाख पचास हजार, जो भी रैंक आई है, उस रैंक पे आपको बढ़िया से बढ़िया कॉलेज मिलना चाहिए। नहीं मिलता है बाद में बच्चे बहुत ज्यादा परेशान होते हैं क्योंकि जिस कॉलेज में जाते हैं वहां पे भी ताने सुनने को मिलते हैं। बच्चे बताते हैं, जो आपके फ्रेंड्स बनेंगे वो बोलेंगे तुझे तो बढ़िया मिल सकता था, इस कॉलेज में क्या कर रहा है, तब और ज्यादा रिग्रेटमेंट, क्योंकि अच्छे कॉलेज में नहीं गए, प्लेसमेंट बढ़िया नहीं लगी, तो इन सब चक्कर से आप लोग पूरा परेशान हो जाते हो। तो अगर आप चाहते हो कि आपकी जो रैंक बनी है उस रैंक पे बेस्ट से best college and best branch मिल जाए इस पूरे यूपी के अंदर, तो you can join our counselling support. हमारे दो काउंसलिंग्स हैं, एक है ऑनलाइन काउंसलिंग और एक है Offline Counselling. पहले मैं ऑनलाइन काउंसलिंग के बता देता हूं क्योंकि ऑनलाइन काउंसलिंग भी हमारी सबसे बेस्ट है पूरे ऑल ओवर इंडिया में जितने भी काउंसलर्स हैं, क्योंकि दूसरे काउंसलर्स क्या करते हैं, एक बार तो काउंसलिंग आपसे खरीदवा ली, उसके बाद जाकर के ना ही रिप्लाई करेंगे, ना ही आपको कुछ भी, कमेंट पूरा भरा रहता है उनका, उसी से सर्विस आपको पता चल जाती है। लेकिन यहाँ बेस्ट सर्विस मिलती है, Tripat Academy is the best counselling for every, जितने भी काउंसलिंग है ऑल ओवर इंडिया में, UPTU में तो सबसे बेस्ट है ही, ठीक है, हमारा सब में ही बेस्ट होता है, इसलिए आप Counselling Support एनरोल कर सकते हो। इसके फीचर्स मैं आपको बता देता हूं। जैसे ही आप लोग ज्वाइन करते हो, ज्वाइन करते ही आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करवाया जाता है, ठीक है, जिसमें कि हर एक अपडेट आपको पता चलता रहेगा कि जिससे कोई भी चीज मिस ना हो जाए। एक चीज मिस हो जाए उसके बाद क्या होता है कि आपका एडमिशन कैंसिल हो गया, एक चीज मिस कर दिया आपने, कभी फीस नहीं भरी आपने, फ्रीज नहीं किया, फ्लोट नहीं किया, काफी सारी चीजें होती हैं, वो सब पता चलता रहेगा। साथ ही साथ जाकर के आपको एक कॉल सपोर्ट दिया जाता है, जैसे ही ज्वाइन करते हो एक कॉल आ जाता है और कॉल पे आपके सारे डाउट्स क्लियर करके एक पर्सनल मेंटर भी अलॉट कर देते हैं कि अभी से लेकर के जब तक आप कॉलेज पहुंच नहीं जाते, पहले दिन नहीं पहुंच जाते, तब तक आपका पूरा साथ वो दे रहे होंगे, जो भी डाउट्स होंगे सारा कुछ क्लियर कर रहे होंगे। इसके बाद आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, that is your choice filling. सात सौ से ज्यादा कॉलेजेस हैं, उन कॉलेजेस के अंदर पांच से दस ब्रांचेस होती हैं, इतनी ज्यादा चॉइसेस, हजार से ज्यादा चॉइस फिलिंग में आपको भरना पड़ेगा। इतनी सारी चॉइसेस में से आपको कैसे पता है कि कौन सा बढ़िया है, किसे भरना चाहिए, किस कॉलेज को ऊपर रखना चाहिए, किसको नीचे, आपको नहीं पता है। बट हमारे पास एक्सपीरियंस है कि आपको बेस्ट से बेस्ट कैसे फिल कराना है, तो आपको पर्सनलाइज चॉइस फिलिंग आपकी रैंक के हिसाब से, आपकी कैटेगरी के हिसाब से करवाई जाएगी इस काउंसलिंग के अंदर। इसके बाद आता है जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स के रिलेटेड, स्कॉलरशिप के रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं सब कुछ आप लोग क्लियर कर सकते हो। इसके बाद बच्चों आप पूछोगे कि इसकी फीस कितनी है। अभी के लिए बहुत अफोर्डेबल फीस की गई है, ठीक है। काउंसलर्स आपसे दो हज़ार तीन हज़ार भी ले रहे होंगे, ठीक है, इससे कम वाले भी होंगे, लेकिन जो प्रीमियम फैसिलिटी हम देते हैं कोई भी नहीं देगा। इसकी फीस ओनली अभी के लिए ट्रिपल नाइन है। कितना? ट्रिपल नाइन है बस सौ बच्चों के लिए। ऑलरेडी हमारे पास पचास बच्चे हो भी चुके हैं, बस पचास बच्चों की सीट्स बस बची हुई होंगी, तो वो जैसी हो जाएंगे तो इसकी हजार से फीस पंद्रह सौ फीस हो जाने वाली है। इसलिए जो भी बच्चा ये वीडियो देख रहा है जल्दी से जाकर ये काउंसलिंग सपोर्ट में इनरोल करने, वरना बाद में पछताएगा कि सेम फैसिलिटी ज्यादा महंगे में मिल रही है, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको ऑनलाइन का बताया। अब मैं बच्चों आपको बताता हूं ऑफलाइन काउंसलिंग के बारे में। जो भी बच्चे दिल्ली एनसीआर विजिट कर सकते हैं उन बच्चों को मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ऑफलाइन आ जाओ, ठीक है। दिल्ली एनसीआर के अंदर दिल्ली मेट्रो में बैठोगे, Noida electronic city last metro होता है, वहां से पैदल चल करके हमारे ऑफिस पे आ जाओगे। ऑफिस पे आने के लिए सबसे पहले लिंक में आपको देखने को मिलेगा कि स्लॉट बुक करने का, ठीक है। जो बच्चे आएंगे वही बस बच्चे स्लॉट बुक करेंगे, जो नहीं आ सकते वो आप ऑनलाइन जल्दी से ज्वाइन कर लो, कुछ भी ध्यान से सोचो वोचो मत, जल्दी से ऑनलाइन ज्वाइन कर लेना। जो ऑफिस पे आ रहे हैं स्लॉट बुक कर लो। स्लॉट बुक करने के बाद आपका क्या होगा कि आपको एक कॉल आ जाएगा, बता दिया जाएगा किस दिन आपको आना है, उस दिन आप ऑफिस पे आ जाओगे। ऑफिस पे आने के बाद हमारे से बातचीत आपकी हो जाएगी काउंसलर से, वहां पे आके फिजिकली इंटरेक्शन होगा, सामने सामने बैठ के जो भी चीजें सारा कुछ क्लियर होगा। उसके बाद जाकर के आपकी जो भी चीजें आप हमारे साथ अगर इनरोल हो जाते हो, इनरोल होने के बाद आपकी जो भी चॉइस फिलिंग है, ठीक है, वो सब कुछ हम वहां पे लैपटॉप से भरवाएंगे आपका, ठीक है। खुद से जो मेंटर्स है, पांच साल से ज्यादा का ऑफलाइन के जो मेंटर्स हैं वो पूरा आपका चॉइस फिलिंग कराएंगे। साथ ही साथ रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस भी कंप्लीट कराएंगे, डॉक्यूमेंट सब में कुछ दिक्कत आ रही है डॉक्यूमेंट अपलोड अपलोड करना है वो सब कुछ वही करके देंगे। स्कॉलरशिप के ऊपर, लोन के ऊपर, जितनी भी चीजें है ना सब कुछ वही करेंगे, आपको कुछ भी टेंशन नहीं लेनी है, सब कुछ वो करके देंगे। यानी कि एक बार आप ज्वाइन हो जाते हो ऑफलाइन आकर के, कुछ नहीं देखना है, कोई नोटिफिकेशन आ रही है नहीं आ रही है, कुछ नहीं देखना है, वो सारा कुछ आपका हम ही देखेंगे। तो इतनी सारी चीज हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप सोचोगे कि इसकी फीस कितनी है। तो देखो बच्चों, इसकी फीस एक्चुअल में है ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हजार रुपए इसकी फीस है। बट बट इसको ध्यान से सुनो, बीस हजार में लगभग हम चार से पांच काउंसलिंग बच्चों को कराते हैं या उससे ज्यादा भी करना चाहता है तो। कौन कौन सी काउंसलिंग, जैसे कि अभी यूपीटीयू तो करोगे ही, साथ में एचबीटीयू है, ट्रिपल एमयूटी है, इन सब की भी काउंसलिंग है, ठीक है। ये सब करोगे, तीन काउंसलिंग ये हो गई। इसके अलावा बात करें तो दिल्ली के अंदर काफी बढ़िया काउंसलिंग होती है आईपी यूनिवर्सिटी, जितने भी यूपी कॉलेज है उनसे सबसे बेटर आपको आईपीयू के अंदर देखने को मिलेंगे। आईपीयू हो गया, इसके अलावा जैक दिल्ली के कॉलेजेस होते हैं, ठीक है, जो कि आपको दिल्ली में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा CSAB की काउंसलिंग हो गई, मतलब चार ही काउंसलिंग है, ठीक है। चार काउंसलिंग पर काउंसलिंग कितना पड़ा, बस पांच पांच हजार रुपए।
और आप ऑनलाइन में कितना हज़ार से पंद्रह सौ रुपए एक काउंसलिंग का दोगे। तो सोचो ना कि आपको कितनी बढ़िया फैसिलिटी भी ऑफलाइन में मिल रही है। बाकी कुछ बच्चे ऐसे हैं कि नहीं सर मुझे तो एक दो काउंसलिंग ही कराना है, जैसे UPTU, HBTU, triple MUT, यही सब बस कराना है ऑफलाइन में। तो बच्चों आप लोग स्लॉट बुक कर लो, ऑफिस पे आ जाओ, काफी ज्यादा डिस्काउंट कर देते हैं अगर बस दो ही काउंसलिंग करवानी है। अगर ऑफिस पे नहीं आ सकते तो जल्दी से ऑनलाइन ज्वाइन कर लो। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग काफी अच्छी ब्रांच होती है, सदाबहार ब्रांच कहते हैं, क्योंकि इसमें टेक नॉन टेक दोनों बात हो जाती है। यानी कि मान लो आपको गवर्नमेंट जॉब की तरफ जाना है या फर्दर स्टडी करना है तो आप वो भी कर सकते हो, या आपको मान लो कोडिंग वोडिंग ज़्यादा करना है सीएससी के रिलेटेड तो आप वो भी कर सकते हो, ठीक है। दोनों चीज़ इस ब्रांच में हो जाती है। ऑल इंडिया वाले बच्चे यानी कि अदर स्टेट से बच्चे वन लाख फिफ्टी टू थाउजेंड तक। होम स्टेट में अगर आप लोगों के पास ओबीसी है तो three lakh twenty one thousand तक यहाँ पे एडमिशन मिल जाएगा। होम स्टेट में ही आपका मान लो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है तो two lakh seventy four thousand तक। होम स्टेट में अगर गर्ल्स का कोटा है तो टू लाख एटीन थाउजेंड तक मिल जाएगा। इसके बाद आप बात करते हैं हम लोग ईसीई ब्रांच की ही। अगर आप जनरल कैटेगरी से हो, ठीक है, तो आपको टू लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड तक एडमिशन मिल जाएगा जेएसएस नोएडा में। इसके बाद आईटी ब्रांच की बात करते हैं। अगर आप अदर स्टेट से हो तो नाइन्टी एट थाउजेंड तक मिलेगा। आप लोग आईटी ब्रांच है, अगर आपका ओबीसी है, गर्ल्स से हो, ओबीसी भी है और गर्ल्स भी हो, आप फीमेल हो तो आपको वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड तक, ठीक है। ओबीसी अगर आप मान लो मेल हो तो आपको आईटी ब्रांच वन लाख फोर्टी थाउजेंड तक। ईडब्ल्यूएस हो, ठीक है, और गर्ल्स हो तो वन लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड तक। ईडब्ल्यूएस हो तो फिर one lakh twenty eight thousand, ठीक है। जब मैं फीमेल बोलूंगा तब फीमेल वाले बस देखेंगे। एंड इसके बाद हम लोग बात करें तो जनरल कैटेगरी से आईटी ब्रांच जो है फीमेल वाले बच्चों को one lakh twenty five, one lakh twenty six thousand तक। ओपन कैटेगरी से बात करें, ठीक है, ओपन कैटेगरी से आपका आईटी ब्रांच की ही बात कर रहे हैं तो आपको मिल जाएगा वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड, यानी कि जनरल कैटेगरी वाले बच्चों को। एंड इसके बाद एससी गर्ल्स, ठीक है, एससी कैटेगरी से जो गर्ल्स होंगी उन्हें मिल जाएगा five lakh thirty four thousand rank तक भी यहाँ पे एडमिशन मिल जाएगा आईटी ब्रांच में। एंड देन जाकर के एससी वाले बच्चों की बात करें तो फोर लाख सेवेंटी थाउजेंड तक एडमिशन मिल जाता है। बाकी नेक्स्ट ब्रांच की बात करें तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग रहने वाली है, जो कि ऑल इंडिया वाले बच्चे, अदर स्टेट वाले बच्चों को एट लाख एटी सिक्स थाउजेंड तक, आठ नौ लाख रैंक तक भी मिल जाता है। बाकी सीएसई की specialisation that is the artificial intelligence and machine learning, वो बात करें तो ऑल इंडिया वाले बच्चे, ठीक है, यानी कि अदर स्टेट वाले बच्चों को अस्सी हज़ार रैंक तक मिल जाता है। बाकी होम स्टेट वाले में ओबीसी अगर आपके पास डिफेंस का कोटा है तो वन लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड तक। बाकी सीएसई का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड मशीन लर्निंग अगर आपके पास ईडब्ल्यूएस है तो आपको नाइन्टी सेवन थाउजेंड तक मिल जाता है। बाकी हम लोग बात करें तो आपके पास जनरल कैटेगरी से हो, फिर डिफेंस का है तो वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड तक, ठीक है, C S C, A I and M L. उसके बाद होम स्टेट वाले बच्चों का गर्ल्स से हो जनरल कैटेगरी 99,000 तक। इसके बाद ओनली जनरल कैटेगरी से हो तो 92 93,000 तक। एससी से हो थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड तक। अब आता है बच्चों एफ डब्ल्यू सीट्स का भी, ठीक है। अगर आपने टी एफ डब्ल्यू सीट के लिए अप्लाई किया है, 8 लाख से कम की इनकम है आपकी, इनकम सर्टिफिकेट सब अपलोड किया है आपका, तो आपके पोर्टल में टी एफ डब्ल्यू की सीट्स भी दिखेंगी। तो C S C A I and M L की बात करेंगे तो यहाँ पे देखो वो अगर एफ डब्ल्यू वाली सीट मिल जाती है तो जो भी आपकी ट्यूशन फीस है, मान लो कॉलेज की फीस डेढ़ लाख रुपए, उसमें से एक लाख बीस हज़ार उसकी ट्यूशन फीस है, तो बस आपको क्या होगा, एक लाख बीस हज़ार घट गए, हटा दो, बस तीस हज़ार साल का भरोगे, ये पूरे चार साल के लिए वैलिड रहेगा, ठीक है। तो उसके लिए सिक्सटी नाइन थाउजेंड आपकी रैंक होनी चाहिए तभी मिल पाएगा ये वाला ब्रांच। इसके बाद C S C data science की बात करें, और ये ना बस होम स्टेट वाले बच्चों को मिलता है, ठीक है। अगर आपका कहीं अदर स्टेट से हो तो फिर आपको नहीं मिलेगा, ये भी मैं बता दे रहा हूँ। और बच्चों का एक कॉमन डाउट भी होता है कि अगर हम टी एफ डब्ल्यू के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो क्या मतलब मेरे पोर्टल में बस एफ डब्ल्यू सीट्स ही दिखेंगी? नहीं, आप दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हो, उस तरीके से चॉइस फिलिंग होती है, इसलिए चॉइस फिलिंग काफी बढ़िया से कर रही होगी। C S C data science की बात करें तो ऑल इंडिया अदर स्टेट वाले बच्चों को नाइन्टी थाउजेंड तक, and C S C data science जो होम स्टेट वाले बच्चों में आर्म्ड फोर्सेस का one lakh ninety seven thousand तक, होम स्टेट में ओबीसी गर्ल्स अगर हो तो वन लाख फोर्टी थाउजेंड तक, एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है आपके पास वन लाख थर्टीन थाउजेंड तक, और ओपन कैटेगरी से हो बच्चों आप लोग, ठीक है, यानी कि गर्ल्स हो ओपन कैटेगरी से तो वन लाख सेवनटीन थाउजेंड तक, अगर आप ओपन कैटेगरी से हो, अगर मेल हो तो वन लाख फाइव थाउजेंड तक, एस सी गर्ल्स हो, ठीक है, कंप्यूटर साइंस डेटा साइंस की बात कर रहे हैं तो अगर एस सी गर्ल्स से हो तो five lakh fifty seven thousand तक, ओनली एस सी हो, ठीक है, मेल हो यानी कि four lakh forty six thousand तक, एंड देन जा करके हमारा सी एस सी का ही डेटा साइंस के एफ डब्ल्यू सीट की बात करें तो ये आपको सिक्सटी थाउजेंड रैंक तक ही मिल पाएगा, ठीक है। एफ डब्ल्यू वैसे मिल जाता है, काफ़ी बढ़िया रहता है, बहुत कम फीस में पढ़ लेते हैं। तो मैंने आपको सारा चीज़ बता दिया। बाकी जे एस एस के ऊपर चाहिए कि एक रिव्यू हो जो कि काफ़ी शॉर्ट में आपको placement, fees and sports, hostel ये सारा कुछ मैं बता दूं आपको, तो वो अगर आपको चाहिए तो कमेंट करो, वो वीडियो भी हम लेकर के आ जाएंगे, ठीक है। जल्दी से जाकर के कमेंट कर लेना। बाकी तो पता ही है, काउंसलिंग सपोर्ट बढ़िया से ज्वाइन करो तो बढ़िया से बढ़िया दिलाएंगे। आई होप सो बच्चों आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, फिर भी कुछ बच रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में जा सकते हो। और हाँ, ध्यान से काउंसलिंग सपोर्ट में इनरोल कर लेना। बाकी अगर ऑफलाइन ऑफिस पे आना चाहते हो तो 99 का जल्दी से स्लॉट बुक करो ऑफिस पे आने के लिए। और हाँ, ऑफिस पे नहीं आ सकते तो जल्दी से ऑनलाइन तो ज्वाइन कर ही लेना, इसको भूलना भी मत, ठीक है। जल्दी से ज्वाइन कर लो। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।